हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास सेकंड हिंदी का चैप्टर ट्वेल्व, बस के नीचे बाघ। तो किसी जंगल में एक छोटा बाघ खेल रहा था। खेलते खेलते वह जंगल के पास वाली सड़क पर निकल गया। सड़क पर एक बड़ी बस खड़ी थी। तो बच्चा, बाघ का बच्चा था, वो खेल रहा था और खेलते खेलते सड़क के पास चला गया। सड़क के पास एक बस थी। छोटे बाघ ने देखा कि बस का दरवाज़ा खुला है। बाघ अपने अगले पंजे बस की सीढ़ी पर रखकर बस के भीतर देखने लगा। तो वो बस में चढ़ा और अंदर की तरफ देखने लगा। उसने देखा कि बस के भीतर आगे की तरफ से खर्र खर्र सी आवाज़ आ रही है और उसके पास एक आदमी बैठा है। तो बाघ के बच्चे ने देखा कि बस में से खर-खर आवाज़ आ रही है और कोई आदमी भी बैठा हुआ है। छोटे बाघ ने यह भी देखा कि उस आदमी के सामने एक दीवार सी है, लेकिन यह दीवार कुछ अजीब थी। उस दीवार में से बाहर की हर चीज़ साफ-साफ दिखाई दे रही थी। तो बाघ ने देखा कि जो वो आदमी है उसके आगे एक दीवार है, मगर उस दीवार के तो आर पार सब दिखाई दे रहा है। बड़ी अजीब दीवार है। बाघ ने अपना सर दाहिनी तरफ मोड़ा। उसने देखा कि बस में कई लोग बैठे हैं। आगे वाली सीट पर दो छोटी लड़कियां थीं। अचानक छोटे बाघ को लगा कि लोग उससे डर रहे हैं और उसे भगाना चाहते हैं। तभी सामने की सीट पर बैठा आदमी उठा और अपनी दाहिनी आगे वाले दरवाज़ा खोलकर बाहर कूद गया। अब बाघ ने जब अपने अपना सर इधर उधर मोड़ के देखा तो देखा कि सारे के सारे लोग उससे डर रहे हैं और जो एक आगे की तरफ बैठा था आदमी वो तो बस से नीचे ही कूद गया। बस के काफ़ी लोग भी तेज़ी से पीछे वाले दरवाजे की तरफ भागने लगे। फिर लोग पीछे के दरवाजे की तरफ भागकर उतरने लगे। लोगों को भागते देखकर छोटा बाघ कुछ घबराया। छोटे बाघ को भी डर लग गया कि लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। वह सीढ़ी से उतरा और बस के नीचे घुस गया। नीचे पहुंचकर वह बस के आगे वाले पहिए के पास जाकर दुबक गया। उसको भी डर लग गया, बस के आगे वाला जो पहिया था उसके पास जाकर के छुप गया। लेकिन वहाँ उसे अच्छा नहीं लगा। फिर वह वह फिर से बस के भीतर जाना चाहता था। फिर उसको पहिए के पास जाके जो छुपा वो उसको अच्छा नहीं लगा। उसका मन कर रहा था कि वो बस के अंदर जाके देखे फिर से। थोड़ी देर बाद वह बाहर निकला और बस की सीढ़ी पर पंजे रखकर भीतर चला गया। वह सामने वाली सीट पर बैठकर बाहर देखने लगा। फिर वो बस में चढ़ गया और आगे वाली सीट पर बैठा। ये देखिए किस तरह से वो बस में बैठा हुआ है और बाहर की तरफ देख रहा है। सामने से एक बस आ रही थी, उसमें बहुत सारे लोग बैठे थे। उन्हें देखकर छोटा बाघ सोचने लगा कि उसकी बस के लोग क्यों भाग गए। फिर सामने वाली बस में इतने सारे लोग थे, बाघ को लगा अरे भाई मेरी बस में से सारे के सारे लोग क्यों भाग गए हैं। क्यों भाग गए थे? डर गए थे वो बाघ से, इसलिए।
तो ये हमारा ये वाला चैप्टर हो गया। इसके क्वेश्चन आंसर्स हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अब इसका एक और जो चैप्टर है वो देखते हैं। तेंदुए की खबर। तो मुंबई 12 मार्च की ये बात है। मंगलवार की सुबह तेंदुए का एक बच्चा बस में पहुँच गया। इससे पहले कि तेंदुए का बच्चा बस में चढ़ता, चालक डरकर भाग गया। देखते ही देखते लोगों की अच्छी खासी भीड़ जमा हो गई। इनमें से कुछ लोग तो अपने बचाव के लिए कुल्हाड़ी और लाठी भी लेकर आए थे। भीड़ और शोरगुल से घबराकर चार महीने का वह तेंदुए का बच्चा बस में नीचे छुप गया। नौ बजे जाकर पुलिस, फायर ब्रिगेड और बोरीवली पार्क के जानवरों के डॉक्टर रणधीर बरहट्टे उस जगह पहुँचे। सभी ने मिलकर उसे बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, पर वह टस से मस ना हुआ। हार कर डॉक्टर बरहट्टे ने बेहोशी की दवा की सुई तैयार की और एक लंबे पाइप से फूंककर तेंदुए के बच्चे को लगाई। बेहोश हो जाने के बाद उसे बोरे में लपेटकर जीप में बोरीवली पार्क में ले जाया गया। आँख खुलने पर उसने अपने आप को पिंजरे में पाया। तो एक बार ऐसा सच में भी हुआ था कि तेंदुए का बच्चा जो है बस में चढ़ गया था, फिर बस के नीचे बैठ गया और निकल ही नहीं रहा था वहाँ से बाहर। फिर डॉक्टर को क्या करना पड़ा, उसको नशे का इंजेक्शन दे करके उसको नशे का इंजेक्शन लगाया और उसको बाहर निकाल करके फिर उसको एक पिंजड़े में फिर बंद कर दिया था। क्वेश्चन आंसर इसके जैसे मैंने बताया अगली वीडियो में हम देखेंगे। फिर बाघ का बच्चा पोयम है। रास्ता पक्का हो या कच्चा, चलता उस पर बाघ का बच्चा, कभी उछलता कभी कूदता, धूम मचाता बाघ का बच्चा, बाल पूंछ के और मूछ के लहराता है बाघ का बच्चा, पंजे अपने कहीं अड़ाता सुस्ताता है बाघ का बच्चा, माँ जब चलती वह चल पड़ता, कभी कहीं वह गिरता पड़ता। तो इसमें यही है, बाघ के बच्चे के बारे में बता रहे हैं कि क्या क्या करता है, उछलता रहता है, कूदता रहता है, मज़े करता रहता है। उसकी पूंछ पर बाल, उसकी मूछ पर बाल, वो उसको लहराता हुआ घूमता रहता है। कहीं पर अकड़ता है, कहीं पर सुस्ताता है, अपनी माँ के साथ साथ वो चलता रहता है। पानी में भी उछल तैल कर चलता जाता बाघ का बच्चा, पानी में भी स्विमिंग जैसी करता जाता है वो। बड़ा बहादुर बाघ का बच्चा, घबराता ना बाघ का बच्चा, बड़ा बहादुर होता है, घबराता नहीं है और घूमता रहता है। घूम घूम कर दूर दूर तक हो आता है बाघ का बच्चा। पेट पीठ पर भूरी काली, धारी धारी बड़ी निराली, चलता आता चलता आता गुर्राता है बाघ का बच्चा। घूमता रहता है इधर उधर आराम से मज़े से। उसके पेट पर काली काली धारियाँ हैं, बहुत ही सुंदर सुंदर जो लगती हैं। ये देखिए पिक्चर में कितनी सुंदर लग रही है ना ये धारियाँ, और भूरी काली होती हैं। वो इधर उधर चलता रहता है, गुर्राता रहता है और घूमता रहता है। तो ये वाला भी चैप्टर हमारा है कंप्लीट हो गया है। इसमें तीन पार्ट्स थे और सो थैंक यू.